हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, ऑन्टेरियो ने बिल्कुल ठान लिया भाई, बिल्कुल ठान लिया है कि जी अब तो भाई स्टूडेंट्स का करियर बना के छोड़ेंगे, अब तो स्टूडेंट्स को अच्छी खासी जॉब दिलवा के छोड़ेंगे। क्योंकि जी भाई देखो, बात आ रही थी कि जी कैप लगा दिया International Students पे। पहले इन्होंने कहा था कि भाई 3,60,000 के आसपास के स्टडी परमिट हम इशू करेंगे 2024 में। फिर बात निकल के आई भाई 2,92,000 के आसपास का नंबर हम इशू करेंगे स्टडी परमिट का इन 2024, जो कि बात बिल्कुल सही है। एंड अभी लेटेस्ट अपडेट और आ गई, ठीक है जी, कि भाई जो पहले कहा था कि सितंबर इंटेक है, उससे बाद अगर आप पब्लिक प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन लोगे तो वर्क परमिट भूल जाओ। अब वो डेट इन्होंने भाई पहले कर दी है, 15 मई 2024 कर दी है। उसके लिए भाई और हल्ला बचा हुआ है। लेकिन जो अभी स्टेटमेंट निकल के आई है ना यार, उसने कहीं ना कहीं भाई स्टूडेंट्स को एक राहत तो दी होगी। वो एक तो भाई अकोमोडेशन वाला जो मैंने कल आपको बताया था कि भाई इन्होंने बोल दिया कॉलेजेस को, यूनिवर्सिटीज को, भाई अकोमोडेशन आपको देखना पड़ेगा उसी हिसाब से, ठीक है जी। बाकी मेंटल हेल्थ के लिए अच्छी खासी भाई इन्वेस्टमेंट हो रही है, अच्छी खासी फंडिंग की जा रही है कॉलेजेस को, वो भी अच्छी बात है, वो भी अच्छी बात है। जो स्टूडेंट्स को कहीं ना कहीं भाई सपोर्ट तो मिलेगी मुझे लगता है आने वाले टाइम में, ठीक है जी, फायदा तो होगा, ठीक है। वैसे भी यार अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स थोड़े से कम होंगे ना, कहीं ना कहीं वो वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी अच्छा होगा। और ये जो सपोर्ट की बात करते हैं ये भी अच्छा, क्योंकि भाई देखो इकोनॉमी में अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन तो है स्टूडेंट्स का, चाहे आप कुछ भी बोल लो, ठीक है, बट इसमें अच्छी खासी कंट्रीब्यूशन तो है भाई स्टूडेंट्स की, इसमें कोई दोहराए है नहीं, ठीक है जी। ये चीज हो गई। अब भाई उसके बाद एक चीज है कि भाई ऑन्टेरियो ने बोल दिया है कि हम जी प्रायोरिटाइज करेंगे, प्रायोरिटाइज करेंगे जी आ, जो एप्लीकेशंस हैं इन डिमांड जॉब्स के हिसाब से, इन डिमांड जो आपका करियर है उसके हिसाब से, उसके हिसाब से हम आपको जो अटेस्टेशन लेटर होता है जिसको हम पीएएल भी बोल देते हैं, उसी के हिसाब से हम इशू करेंगे। इसके साथ साथ इन डिमांड जॉब्स भी होगी, जैसे भाई स्किल की होगी जॉब्स की, स्किल ट्रेड की हो गई, या फिर आपकी भाई स्टेम की हो गई, ठीक है जी। और फिर आपका भाई दूसरे के साथ साथ फ्रेंच का भी आता है, जो फ्रेंच एनरोलमेंट क्या के भाई प्रोग्राम्स हैं उसको भी भाई फ्रेंच का तो देखो मैंने पहले ही बोला था, फ्रेंच की भाई अच्छी खासी रिक्वायरमेंट है, सपोर्ट अच्छी खासी की जाएगी और ये आगे भी चलेगी भाई। तो पहले तो भाई अगर आप फ्रेंच सीख सकते हो ना, फिर तो भाई आप क्राउड से निकल, मैंने बार बार बोला भाई, ऑलमोस्ट हर वीडियो में ये बोलता हूँ, तो कर लो भाई, सीख लो फ्रेंच सीख लो यार, आ गई तो भी ठीक है, नहीं आई तो भी ठीक है, बट हाँ एफर्ट्स करते रहो, एफर्ट्स करते रहो इन राइट डायरेक्शन, ठीक है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। और मैं आपको गाइस एक चीज बता दूं कि स्किल वाले ये किस किस को बोल रहे हैं, ठीक है जी, आपको थोड़ी सी और क्लैरिटी आ जाएगी इसमें।
आ, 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 देखो जी आ, इन्होंने बोला है कि जो 96 परसेंट स्टडी परमिट की जो एप्लीकेशंस है भाई ओंटारियो की, वो भाई जो public funded colleges and universities है 96 परसेंट भाई, ठीक है, वो तो उनको गई। तो भाई पब्लिक कॉलेजेस यूनिवर्सिटी 96 परसेंट तो ले गए, 96 परसेंट तो ले गए, और करियर कॉलेजेस को भाई कुछ नहीं मिलेगा, करियर कॉलेजेस को कुछ नहीं मिलेगा। बाकी के जो फोर परसेंट है ना, बाकी के जो फोर परसेंट है वो प्राइवेट आपकी यूनिवर्सिटीज हो गई, ठीक है जी, उनको दे जाए, के लैंग्वेजेस स्कूल हो गए भाई उनको मिल जाएंगे, एंड जो और जो एलिजिबल इंस्टीट्यूट होंगे उनको मिल जाएंगे, ठीक है जी भाई, ये चीज भी हो गई। अब देखो जो मैं स्किल ट्रेड की बात कर रहा था भाई, जो प्रोग्राम्स प्रायोरिटाइज किए जाएंगे, skill trade, human resources in health, STEM, hospitality and child care. लो जी भाई क्लियर कर दिया इन्होंने, स्टेम, हेल्थ केयर, ठीक है जी, चाइल्ड केयर, तो इन प्रोग्राम्स को भाई डेफिनेटली प्रायोरिटाइज किया जाएगा। एंड uh, तो मैं तो भाई यही कहता हूं कि हमेशा जब भी आप कनाडा का प्लान करो, स्पेशली आज की डेट में, मैंने पहले भी गाइस यही चीज समझाने की कोशिश की थी सब लोगों को कि भाई आप ना अपना जो प्रोग्राम है बड़े ध्यान से सिलेक्ट करके लेके आओ भाई, क्योंकि वो एक चीज है जो आपको यहां से यहां लेके जा सकती है। वरना भाई फिर मैं बहुत सारे लोगों को ऐसे देख रहा हूं, कुछ भी लेके आ गए जी, कोई भी कॉलेज लेके आ गए, अब सफर कर रहे हैं, पता नहीं जी क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, पीआर कैसी होगी, करियर कहाँ है, वहीं पे सतारह अठारह उन्नीस डॉलर पे बैठे हुए हैं, कुछ पता नहीं क्या हो रहा है। फिर जी कहते हैं कनाडा में स्ट्रगल बहुत ज्यादा। भाई कनाडा कनाडा भी क्या करेगा, आपके पास स्किल तो है नहीं, स्किल तो है नहीं, स्किल तो है नहीं ना, स्किल नहीं होगी तो भाई कोई कोई एम्प्लॉयर भी क्यों रखेगा। फिर ऐसा भी नहीं कि आपको फ्रेंच आती है कि चलो यार ठीक है भाई एक इस साइड से मैं मेकअप कर लूंगा, वो भी चीज नहीं है, ठीक है। और ये पॉलिसीज भाई आने वाले टाइम में और भी स्ट्रिक्ट होने वाली है, मैं आपको पहले बता रहा हूं। अच्छा खासा बच्चा आ गया है यहाँ पे, अब इमिग्रेशन वालों को कंट्रोल करना पड़ेगा, और वो कर भी रहे हैं भाई, वो कर भी रहे हैं अपने हिसाब से। हाँ, उस चीज को मैं अभी भी फेयर नहीं मानता हूं जो पंद्रह मई दो हजार चौबीस वाली इन्होंने अनाउंसमेंट की है, क्योंकि मुझे लगता है कि थोड़ा पहले बताना चाहिए था। एकदम से भाई पंद्रह मई का वो एक धमाका कर दिया, और बहुत सारे स्टूडेंट बेचारे उसमें मेन टेक वाले भी आ सकते हैं, तो ये बहुत डिस्टर्बिंग एक भाई चीज हो जाएगी उन बच्चों के लिए। बट uh, मैंने सोल्यूशन भी बताया था उस चीज का क्या हो सकता है। एंड बट हाँ, अभी के लिए इन्होंने भाई क्लियर कर दिया कि ओंटारियो वालों ने 96% जो है स्टडी परमिट एप्लीकेशन वो पब्लिक फंडेड को है, और इन डिमांड जॉब्स जो हैं, ठीक है जी, एंड मार्केट के हिसाब से, और उन्हीं को उन स्टडी परमिट्स की ये जो एप्लीकेशंस हैं उनको भाई प्रायोरिटी दी जाएगी, एंड उन्हीं को भाई अटेस्टेशन लेटर दिया जाएगा। एंड uh, क्योंकि अटेस्टेशन लेटर क्या है भाई, ठीक है जी, आपके कॉलेज को आपको पता चल गया होगा भाई, ठीक है जी, उन्होंने उनको आगे भेज दिया अटेस्टेशन लेटर कि हाँ जी भाई ये देखो जी, हमें ये स्टडी परमिट की जो एप्लीकेशन है ये अच्छी लग रही है, प्रोग्राम भी अच्छा है जी, कोई चक्कर नहीं है, आप इनका आगे प्रोसेस करो। उसी हिसाब से भाई फिर IRCC वाले आगे स्टडी परमिट का जो आपकी एप्लीकेशन है वो अप्रूव कर देंगे, एंड you are done.
ठीक है जी, ये चीज तो क्लियर है। अब इस चीज में आपने आपका क्या काम है, अब आपका काम ये है कि आपने भाई कोर्स अच्छा सिलेक्ट करना है। आपने जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो आपने अच्छे से चेक करनी है कि रिक्वायरमेंट आपकी एक्चुअल में है क्या, क्योंकि अगर वो चीज आपने चेक कर ली और आपने प्रोग्राम अच्छा ले लिया, गाइस इसमें दो फायदे होंगे। एक तो कनाडा की जो जर्नी होगी आपकी इंटरेस्टिंग होगी, एक्साइटिंग होगी और आपको ज्यादा स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा। स्ट्रगल तो चलो फिर भी है भाई, लेकिन उस लेवल पे नहीं है ना कि अभी आपने स्टडी भी कर ली, वर्क परमिट का भी कुछ पता नहीं है, पीआर का भी कुछ पता नहीं है, फिर आप फंस जाओगे, फिर आप फंस जाओगे ना इधर के ना उधर के। इससे अच्छा है भाई आप अच्छा प्रोग्राम लेके आओ, जो गवर्नमेंट है वो भी आपको सपोर्ट करे और बाद में आपको भाई जॉब भी अच्छी मिल जाए, पीआर में भी आपकी आप, आपको हेल्प हो जाए। ठीक है जी, तो वो सारी चीजें आपको सोचनी पड़ेंगी, देखनी पड़ेंगी, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। ठीक है जी, बाकी पीआर के लिए मैं आपको अपडेट दे दूं जी, ड्रॉ भाई धड़ाधड़ आ रहे हैं जी और Naib Singh Sangher बैठा है जी आप लोगों के साथ डिस्कस करने के लिए। हम भी धड़ाधड़ वीडियोस डाल रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं, बिल्कुल जी। एंड uh, बाकी भाई जो अभी ड्रॉ आया जी वो भी देखो फ्रेंच का ही आया, मैं वही बात आ गई ना, तीन सौ अट्ठासी कट ऑफ ओनली, तीन सौ अट्ठासी कट ऑफ ओनली, भाई पंद्रह सौ इन्विटेशन उन्होंने भेज दी है। हाँ, जनरल कैटेगरी के बाद पाँच सौ चौबीस वो हाई चल रहा है अभी भी, ठीक है जी, बट हाँ पहले से थोड़ा सा कम हुआ है तो एक आशा की किरण तो है, चलो ठीक है जी। और बाकी अब और अपडेट्स जो आई हैं, अल्बर्टा की पीएनपी का आ गया भाई कोटा हमारे पास सामने नाइन सेवन फाइव जीरो ही है, बढ़ाया नहीं इन्होंने, ना कम हुआ है ना बढ़ाया, बट हाँ एक्सपेक्टेड था कि थोड़ा सा तो बढ़ाएंगे यार, ताकि अल्बर्टा को थोड़ा सा एक रिलीफ मिले कि हाँ जी भाई हम और आ, लोगों को यहाँ पे बुला सकें, बट ऐसा है नहीं, क्योंकि भाई क्या है अल्बर्टा में भी देखो भाई ऐसी बात नहीं है, अल्बर्टा में भी पॉपुलेशन अच्छी खासी है, ऑलमोस्ट बारह परसेंट के आसपास लाइक टोटल कनाडा की पॉपुलेशन के वहाँ पे लोग रहते हैं, तो अल्बर्टा को भी आप लाइटली नहीं ले सकते, अच्छा खासा उनका भी है वहाँ पे। तो बाकी ओंटारियो का मैंने आपको बता दिया भाई, जो भी यहाँ पे आना चाहते हैं अपना तसल्ली से भाई यूनिवर्सिटी कॉलेज जो भी लेना है अपने अच्छे से कोर्स अपना सेलेक्ट करो एंड अकॉर्डिंग अपनी फाइल लगाओ एंड बाकी यहाँ पे आओ, फिर आप मजे करो एंड अपना करियर बनाओ, ठीक है। All the best guys, see you next time in topic and discussion. कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है गाइस आप पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। एंड बाकी बैठे हैं भाई Naib Singh Sangher, चैनल जरूर फॉलो करो यार, सब्सक्राइब करो ताकि और अपडेट्स जैसे ही आए हम आपके पास पहुंचा दें और आपको जल्दी से जल्दी पता चल जाए, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट टाइम मिलते हैं, bye bye, take care, enjoy.